राधे राधे दोस्तों, Khushi ki rasoi में आपका स्वागत है।
सो गाइस, आज मैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ bajre ka thokwa। तो ये रेसिपी किस तरीके से बनेगी, बिल्कुल इजी रेसिपी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम बाजरे का आटा लिया हुआ है। इसी के साथ हमने <coughs> एक कटोरी तिल लिया हुआ है, आप देख पा रहे हो। तिल को आप साफ़ करके ले लीजिए, क्योंकि तिल में जो होता है डस्ट बहुत होते हैं। तो आप देख रहे हो एकदम साफ़ करके लिया, अगर साफ़ नहीं करेंगे तो थोड़ा सा किटकेगा। और इसी के साथ हमने ढाई बेली गुड़ लिया है, मतलब 250 ग्राम आटा, तो मीडियम साइज़ के ढाई बेली गुड़ और आधी गिलास पानी लिया। अगर पानी आपको कम लगता है तो थोड़ा सा और ले सकते हैं आप। और गुड़ को फिर क्या करना है कि आप नाइफ की मदद से छोटे-छोटे पतले-पतले पीस में काट लीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, या तो आप खल्लड़ में भी इसको तोड़ करके ले सकते हो। तो हमने नाइफ से ही काट लिया है, बहुत सॉफ्ट गुड़ है, अच्छा गुड़ है। और गुड़ इसके लिए मीठा वाला ही हो, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। तो सारा गुड़ हमने काट लिया है। अब एक बाउल लेंगे, बाउल में पानी ऐड करेंगे जो हमने आधी गिलास ली। हमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है तो एक दो कोल्ला पानी और ले लेंगे। और पानी लेने के बाद उसमें सारा गुड़ हमें ऐड कर देना है। और गुड़ को ऐड करके हमें इस गुड़ वाले पानी को गैस पे चढ़ाना है। और गैस पे चढ़ाने के बाद गैस को ऑन कर देना है और इसको मेल्ट करना है। तो इसको आप आराम से धीरे-धीरे चलाते हुए अच्छे से मेल्ट कर लीजिए, ताकि इसमें बिल्कुल गुड़ ना बचे, सारे गुड़ एकदम अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो सारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और हमने गैस से हटा के थोड़ा सा ठंडा भी कर लिया है इसे। तब क्या करना है, हमें नेक्स्ट प्रोसेस में एक कटोरा लेना है और छन्नी, छन्नी में इसको हमें छान लेना है, क्योंकि गुड़ जो होता है, गुड़ में डस्ट बहुत पाए जाते हैं। आप देख पा रहे हो कटोरे में कितने डस्ट है, छन्नी में भी आ गए। इस वजह से अगर हम छान लेते हैं ना तो बिल्कुल जो भी आप रेसिपी बनाओगे बिल्कुल किटकेगी नहीं और अच्छे से बन के रेडी होगी। अब क्या करना है, आटा हमने ले लिया है और जो वाइट तिल हमने ली थी उसे हमें ऐड कर देना है। करीब एक डेढ़ चम्मच बचा के जितनी तिल है आपके पास सारा ऐड कर दीजिए। ये देखिए थोड़ा सा हमने बचा लिया है। उसका यूज़ कब होगा मैं आपको बताऊंगी। तो अब गुड़ वाला जो पानी है उसको थोड़ा-थोड़ा आटे में डालते हुए आटे को आपको अच्छे से लगा लेना है। और थोड़ा सा जब आप आटा लगाइए तो जो हाथ थोड़ा सा टाइट दबाइएगा, क्योंकि बाजरे का आटा है तो बहुत रूखापन होता है इस आटे में। तो थोड़ा सा हाथ जब आप टाइट टाइट दबाओगे ना तो आटा जल्दी लग जाएगा और बिल्कुल गीला भी नहीं होगा और अच्छे से सन करके रेडी हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हो टाइट हाथों से हमने आटा लगा रहे हैं, अच्छी तरीके से आधा आटा लग गया है। अब इसको जल्दी से फटाफट थोड़ा-थोड़ा हम गुड़ वाला पानी लेते हुए आटे को अच्छी तरीके से गूँथ लेंगे और गूँथने के बाद इसका एक बॉल तैयार करके हमें करीब आधा घंटा के लिए इसे ढक करके, इसको ढकने के, ढक करके रख देना है। एडजस्ट हो जाएगा तब से आटा और अच्छे से फूल जाएगा। तो आप ध्यान दीजिएगा आटा थोड़ा ढीला लगाइएगा पहले। और यहाँ पर आधे घंटे बाद आप देख पा रहे हो आटा हमारा अच्छे से एडजस्ट हो गया है। और थोड़ा सा हमने ढीला लगाया था, बाजरा जो होता है पानी सोखता है, तो देखिए आप आटा थोड़ा टाइट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक बॉल लेंगे, छोटा सा एक बॉल की तरह हमें आटा को लेना है और आटा ले करके दबाते हुए हमें एक टिकिया तैयार कर लेनी है। तो आपको यहाँ ध्यान देना है कि जो बॉल की तरह हमने आटा लिया था थोड़ा सा, उसको एक टिकिया की तरीके से जैसे हमने बनाया इस तरह बना करके तिल में आपको कोटिंग कर देना है। तो एक साइड ही तिल में कोटिंग करिए, अगर आप चाहें तो दोनों साइड भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा के अनुसार है। हम एक ही साइड कोटिंग कर रहे हैं तो तिल में ऐसे कोट करने से थोड़ा लुक इसका बहुत प्यारा आता है और टेस्ट तो अच्छा रहता ही है। इसी तरीके से हम सारा टिक्किया बना करके रेडी कर लेंगे जल, जल्दी से। अगर आपकी टिक्किया थोड़ा बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है तो आप उसको गोल शेप दे सकते हो। बस यहाँ ध्यान दीजिए कि आप थोड़ा सा दबाते हुए हल्के हाथों से टिकिया बनाना है, क्योंकि इसका बाजरे का आटा जो होता है बहुत रूखा होता है तो बहुत जल्दी टूट जाता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है कि टूटने ना पाए। तो जल्दी जल्दी सारी टिक्कियाँ बना करके हम रेडी कर लेते हैं। तो गाइस सारी टिक्कियाँ हमारी बन करके रेडी है। आप देख पा रहे हो कितने अच्छे से सारी टिक्कियाँ को हमने बना करके रेडी कर लिया है। अब चलते हैं इसको फ्राई करने। तो तेल हमने पहले से गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था, तेल गर्म भी हो गया है। अब सारी टिक्कियाँ हम इसमें ऐड करेंगे और ऐड करके जितनी टिक्कियाँ आपके तेल में एक बार आप आए उतना टिक्किया आप ऐड करिए और ऐड करके इसको थोड़ी देर रहने दीजिए। थोड़ी देर बाद आप कलछली से इसको अपनी जगह से हिला दीजिए, तुरंत ही पलटना नहीं है, थोड़ा सा हिला दीजिए ताकि नीचे से लगे ना। और फिर उसके बाद अलट पलट के आपको फ्राई करना है। तो इसको अलटते पलटते हुए हम लगातार फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से बहुत अच्छे से रेड हो जाए, रेड ब्राउन कलर का दिखने लगे तब तक हमें फ्राई करना है। और गैस की फ्लेम को आप लो मीडियम रखिएगा ताकि आप हाई फ्लेम पे इसको मत बनाइएगा, वरना अंदर से बाजरा कच्चा रह जाता है। आप जब लो फ्लेम पे बनाएंगे, लो मीडियम फ्लेम पे, तो बहुत अच्छा बन के रेडी हो जाएगा। तो आप देख रहे हो कितना अच्छा इसका लुक आया है और कैसे दिख रहा है। आपको देखने में ही एकदम क्रिस्पी लग रहा है, तो खाने में भी इतना ही क्रिस्पी बना है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। हो सके तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। तो नेक्स्ट प्रोसेस में फिर हम जितना टिकिया हमारी बची हुई है फटाफट जल्दी से हम बना लेते हैं। इसको भी अब हम फ्राई करके निकाल लेते हैं।
तो गाइस हमारी रेसिपी तैयार है। तो सो गाइस आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि हमारी नई नई वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। चलिए अब हम मिलते हैं फिर से आपके साथ एक नई रेसिपी में, एक यूनिक रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you, thanks for watching my video, thank you.